अरे बच्चो उड़ जाओ स्कूल नहीं जाना क्या कितना बगबग करें तोड़ी दर सोने देना क्या है हम अगर इन लोग ने ऐसा कहा दिया तो मेरी नानी लगति हो तो और क्या हो अरी बच्चे देखो तुम सब लोग मिल करना मेरी बेज़ती कर रहे हो इस उम्र में भी मैं सुई में धागा पिरो सकती हूं बिना चश्मे के हम सब जानते इस बारे में सुलिया सुलिया चुप रही है नानी चुप रहती हूं मैं कोई नहीं सुल्ट जाओ अच्छे लोग है इसका चेहरा देखें बिना तो उठेंगे नहीं और यह जान बुझकर उठाएगा नहीं अच्छा सुनो आज से तुम लोगों को नीम के दातुन से दात घिसने की जरुवत नहीं है तो मिट्टी और कोईले से घिसेंगे नहीं नानी ब्रश और पेस से यह को यह तमाने लिए और यह तमाने लिए चलो ऑब जल्री से मूह दो लो इंचल भूपार है १े सब מס सब कितने में आया कुक्चनी 20 रुपे मैं क्यों क्यूं तुम अपने मेहनत की कमाएंजे बेकार में खर्च करते हो पीछे पैसे खर्च करने थे जोटे बच्चे नानी उनी के लिए तो कर रहा हूं और फिर मैं कमाता किसके लिए हूं तेरा कुछ भी ने जोग जादा हरा है देखो मेरा राजा हरा है हुआ हुआ है ए गोपाल बाजार जाना है शाम को जल्दी घर आ जाना कल जाएंगे नानी आज शाम को थोड़ा ज़रूरी काम है मुझसे बढ़कर और कौन सा काम ज़रूरी हो सकता है अरे अरे मैं तो बताना ही भूल गई थी घर में चावल बहुत कम है आज के लिए तो हो जाएगा ना शाम को लेके आओंगा फिर चीक है अच्छा वह चोटा स्कूल गया है ना गया है वह गोपी का स्कूल बहुत दूर हो गया है कह रहा था रोज उतना दूर चल नहीं पा र रहा था कितनी देर हो इसे जाए अभी तो गया है कहां जा रहे हो कॉफी तो पी कर जाओ ए चटो सुन गोपी अरे रुक जा हां भाईया स्कूल बहुत दूर है क्या हां भाईया पैर दुखते हैं क्या कोई बात नहीं भाईया ठीक है तो एक काम कर मेरे कंदे पर बैठ जा आज मैं छोड़ देता है ने ने नी बाईया कोई दिखीगा तो क्या सुचा कोई कुछ नहीं कहेगा और मैं आपने भाई को इंडर पर बिठा रहा हूं कि इसको दिक्कत होगी चल आजा बैट जा आजा समल को बैठा अच्छे से बैठ गया ना तरा इक देखा स्कूल से ट पूरे घर में पानी हो गया है कहा था ताल पत्री डालने के लिए तो परसो डालूंगा कल डालूंगा कहरात अब बारिश अचानक आ गई बच्चे बेचारे कहां सोएंगे वॉॉ यहां पर बच्चों को मिस्तर लगाओ जुआ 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 इजाँ अरे गोपाल रात भर तू ऐसे ही बैठा रहा पिछले पिछले जनम का कोई एहसान है क्या इनका तुछ पर या फिर अगले जनम में ये बच्चे तेरा एहसान चुकाने वाले हैं तेरे जैसा भाई तो मैंने आज तक नहीं देखा अरे नानी इसमें एहसान की क्या बात है अरे मैं तो बताना ही भूल गई लक्षपी पती ने हम सबको अपने घर पर बुलाया हुआ हाँ आईये आईये क्या बात है हम सबको यहां अचानक बुला लिया कोई खास बात है कुछ नहीं नानी कल अच्छा दिन है मैंने आपके पूछूंगा तो तुम बोलोगे अपने भाईयों के शादी के बात करूँगा और तब तक तो मेरी बहन बुड़ी हो जाएगी सही कह रहा हूं ना क्या इसलिए मैंने यह फैसला कर लिया देखो भाई कल सुबह का मुहरत बहुत ही अच्छा है उसी मुहरत में कल मंगनी हो दस लोग बस बात्रोम जाना है भाईया नीचे बात्रोम है वहाँ जाओ मुझे पता नहीं कहा है भावी नीचे जाएका ढूल लो मिल जाएगा तुम्हें बहुत जोर की लगिया चलो ना भाईया प्लीज परिशान मत करो जाओ यहां से तुम्रों कुरान चलना चलता आज कितना नरम-narum नरम म माज़ा कि महाँटी आसूम्हार में व्यों यह जानवत बैठ लेको मुला रहाएय वह बाउड़ शाइल सद्समें ने वा प्वार में नंवξ पर सुझा जानवर तो मेरें पादि केह скаж तुम सबके सब कितने शेर्टान हो चलो निकले आहां से बाहर जाओ राधा अरे क्या हुआ देखिए ना मेरे बैट की क्या हालत कर दी है और मेला पाउडोरेसेंट पूरा बर्बाद कर दिया इन लोगों ने अच्छा सुनो तुम सब लोग बाहर जाके खेलो जाओ अचा बहन एक बात बताओ क्या वो तुम्हें तंग कर रहे है अगज नई कर रहे से और उन पर ही होन तीनों को तबी आप होस्टेल में डालना ही होगा जानती से और पाओंगी कि शादी से पहले मुझे किसी भी तरह उन तीनों को यह से भी तरह हॉस्टल में डालना ही होगा भाया तब ही मैं शांती से रह पाऊंगी वो मुझे दीजिए सुनिये आप जाकर नार्या लेकर क्या यह ठीक है पंडी जी यह आप क्या कह रहें जीजा जी आप अपने बहन के लिए दूसरा रिष्टा देख लीजिए आपका दिमाग तो ठीक है ना या पंजाने में बोल रहे हैं जान बुश कर बताईए मेरी बहन म क्या कमी है यह सूचा था कि मेरी होने वाली बीवी मेरे परिवार को जोड कर रखेगी लेकिन वो तो शादी से पहले ही मेरे परिवार को तोड़ने की कोशिश कर रही है इसमें उसकी क्या गलती है जीजा जी देखें जीजा जी कोई भी लड़की शादी के बाद अपने प फैसला मतलो। तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है, मेरी बैहन ने तुमें पसंद किया है इसलिए। तुम लोगों कि खुशी के लिए मैंने कितनी तयारी की है पता है। यहां तक कि तुम्हारे नाम पर मैंने 50 एकड़ जमीन कर दी है। ये घर भी मेरी बेहन तुम्हें पसंद करती है इसलिए तुम्हें अपनी कंपणी में रखकर हर महीने पगार देता हूं मुझे मना करके तुम कैसे जीओगे एक बार सोच लो देखिए घास खाकर तो जानवर भी जीता है मगर जीने के लिए प्यार चाहिए न और मैं प्यार से जीना चाहता हूं जीने के लिए बहुत सारे रास्ते हैं मैं चलता हूं गोपाल एक बात याद रखना जिन भाईयों के लिए तुम मेरी बहन को मना कर रहे हो जब वो अपने पैरों पर खड़े हो जाएंगे और उसके बाद जब उन लोगों की शादी हो जाएगी तब वो लोग भी ना सोचे समझे तुम्हें सडक पर फेक देंगे और तब तु तो तुम्हारे भाई लोग इतने महान हैं महान लोग नहीं सामान ये लोग हैं इसलिए तो इतनी हिम्मत है करके करके लोग थमाने अड़ कि अल्यार लोगे खीसा डौने वृगोगी वाँम्हारे झाल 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 यह कपड़ा छोटा है जी सिर्फ तीन ही शट बनेगा ठीक है मुझे नहीं चाहिए मेरे भाईयों के लिए सिल दो ठीक है ना आपके भाईयों से मिले बहुत दिन हो गया है उनके तो नाम भी भूल गया हूं बड़े का नाम है मधु, दूसरे का नाम गोपी और तीसरे का नाम है शेखर शेखर में डॉक्टर की बढ़ा ही कर रहा है दूसरे नंबर वाला गोपी इंस्पेक्टर की नौकरी में सेलेक्ट हो गया है है और पहले वाला होटेल में काम कर रहा है पढ़ाई में उसका मन नहीं लगता लेकिन वो सारा काम जानता है कभी खाली नहीं बढ़ता कुछ न कुछ करता ही रहता है अच्छा वो सब चुड़ अधर लगा दोगे जैसा कहता में चक्रों थोड़ा लंबा सेल दो ठीक है कि अ हुआ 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 है गडपत्ती सुन तो तेरा ही दामाद आया है ना बहरा है बहरा इतनी जोर से चिला रही हूँ अरे ना वह जो है ना वह गणपती नहीं है जही बेशने वाली मंगा है अच्छा फिर उसने अपने सिर पर कुछ रखा क्यों नहीं है आप चश्मा क्यों नहीं पहनती हूँ तो दिखाई नहीं देगा क्या इसका मतलब मेरी उम्र हो गई है ऐसा लगता है तुझे इसमें बताने व भया ड्रेस बहुत अच्छा है ना नहीं अच्छा कैसे लग सकता है बहुत लंबी हो गई शट बेचारे टेलर ने मुझे बोला था हल लेकिन मैं नहीं नहीं सुनी है यह सब मेरी गलती है इसमें आपके क्या गलती है भया भया आप आंके बंद कीजिए वह क्यों पहले बं भया अब देखिया यह लेटेस्ट स्टाइल है भया हां भया ठीक है माताजी पिताजी को हां जोड कर प्रणाम करो ठीक है भया अचल्द द्रवब परिशांद करते हैं नानिया वा हमारे कपड़े केसे लग रही है यह सिल्वाया है यह क्या उसका दिमाग खराब हो गया है कितने चुटे-चुटे कपड़े सिल्दिया है बच्चे बड़े हो गये है थोड़ा भी देग क्या हुआ अब पताओ नानी क्यों सतादे हो मुझे सब किट आगे तो नानी किटा सतादे हो जागे चुपाओ अरे बाप्रे बाप क्या गर्मी है पुरा भीग जा रहा हो अच्छे अरे क्या हो गया इतनी देर हो गई यहां है पूचा नहीं कि हम लोग क्या खाएंगे पीएंगे क्या हुआ तुझे मैं क्या दीकरा हूँ तुझे क्या बेटर रहा हु उसक 먹 क्या समझ दे ते typ कम mar इघर रहुँ एधर आओ ऑड्यन्डोस लाने का बोला अपने डोसा का यह दोला एक यह क्या है प्याज और यह क्या है दोनों को मिलाया तो आनियन्डोसा खालो क्या बात है ऐसे करो बहुत ऐल सेव होगा ऐसे ही मेंटेन करो ऐसे है मालिक हमारी वज़े से ही आपके होटल में इतनी बचत हो रही है तो मेरा 50 रुप्या और इसका 100 रुप्या बढ़ा दो मालिक क्लेम को करेंगा जाओ तू यह का कर रहे हैं सब्लाइग को करेंगा जल्दी करेंगे जाओ जो जो ए मां महों का मिलते ही बस पगार बढ़ाओ पगार बढ़ाओ बोलते रहते हैं मेरे बाल नहीं पढ़ रहे हैं तो मैं पगार कहांसे बढ़ाओंगा तूम अच्छे से पास हो जाओगे ठीक है करेंगे पास हुआः कर दो जाओगे आओभा को... क्लि करता कर दो कि क्वाण झाओगे benते हैं से बहले हुआगे eso अच्छे से घ्र है Bowl T कर दो कर दो कर दो कि यह ले तुने पैसे मांगे थे ना तुम्हारी यह मदद में जिन्दगी भर नहीं भूल पाऊंगा तुमने अपने ही घर को मेरे लिए गिर्वी रखके मुझे पैसे दी और मेरी मदद की पता नहीं यह असान मैं कैसे चुका पाऊंगा अरे इसमें अहसान की क्या बात है अगर रहसानी चुकाना है तो तुमारी बेटी की शादी मेरे भाई से करवा देना यह तो हमारे लिए किसमत की बात होगी मादू मैं कर गाउं जा रही हूं तो मुझे मेरी मन पसंद चुडियां खरीद कर दोगे ना ठीक है घंटी भज गई जल्दी चलो टेंड़ी चलो अपने ख्याल लगना तुम भी अपने ख्याल लगना आपने हमारे लिए जो कुछ भी किया वो हम कभी भी नहीं पूलेगी क्या बात करें सभल के जाएगा बच्ची ठीक से पढ़ना हां ठीक है बाबाई हां क्यों बाई बड़ा है क्या क्यों घर पर पता क्या है ना ऐसा यहां कुछ नहीं मिलता अपने क्या मांगा था बड़ा एक मिनट पर लाए और कुछ नहीं अब आप अजब उन फॉटल में बड़ा नहीं बनाया यह बड़ा कहां से लाया आपने चुहे पकड़ने के लिए वह रखा यह वह है तो प्र चुहे का क्या हुआ वह सुनते ही मर गया था ना देख लिए ना गुरुजी आपके होटल के लिए हम लोग कित तुम्हारी बीबी कहां चली गई क्या ओके लिए आपके और क्या चाहिए सर कहां से आई है यह चिठी अरे चहर में अपना सुन्दर में ना उसकी बीवी ने लिखी है क्या लिखा है अगले मैंने फैक्ट के कुछ काम से वह गाम आने वाला है कहां है उनकी बेटी की बड़ी होगी इसलिए जितनी बड़ी हुई ना उसका फोटो भेजा है उन्होंने अच्छा लड़की का फोटो क्यों भेजा है इसमें ना समझने वाली कौन सी बात है पच्पन में ही तै हो गया था कि मधू और गौरी की शादी होगी रिष्टे के लिए मांग रहे होंग का फोटो भेजा है ऐसा क्या दिखाए बच्पन में कितनी सुंदर देखती थी पता नहीं अब ऐसी क्यों हो गई है इतनी काली लंबे-लंबे दात नाक भी कितनी गंदी है इसे देखकर तो मुझे उल्टी आ रही है है भावी ऐसी है क्या है ऐसी कैसी रहने दे वही मेरी बीवी है बच्पन में ही ताय होगी थी नहीं दूंगा अगर यह फोटो आप देख लेंगे तो आपका जीना मुश्किल हो जाएगा अच्छा देदर भावी बहुत अच्छी है भगवान भाई के रिष्टे की बात करने जा रहा हूं सब सही और ऐसा अश्वराद दीजिए अरे कैसी हो तुम मैं ठीक हूं आप कैसी है बढाई हो सर आप ऐसे ही काम्याब होते रहें मेरी यही दिली एक्षा है सर आप सच में बहुत अच्छे इंसान है थेंक्यू थेंक्यू अगर यह नहीं होंगे तो और कौन होगा सब्सक्राइब थीक हो ना बहुत दिन हो गया अरे ऐसे क्या देख रहें सुन्दर मेरा दोस्त है गाउंवाला अरे इने बताना है एक्स्क्यूज मी तुम यहीं पर बैठे रहो मैं थोड़ी देर नहीं यहां जो भी खाना खाना चाहते है वह लोग उपर आजाए और रहीं आप अब भी खाना खाने आई है तुम कहां जा रहे हो बैठो हम दुरह मेल के खाएंगे हां अलो शर आई आईये सही वक्त पर आगये अरे भाई सब आप नमस्ते कब आया आप यहां पर बस सभी आया हूँ घर में सब ठीक है ना सब ठीक है जी वो गवरी कहां है उसकी फ्रेंड अमेरिका से आने वाली है उसे ही रिसीव करने एर्पूट पर गई है क्या हुआ इतनी अचानक केसे आना हूँ अरे कुछ नहीं billion फ़ार भाई के शादि की बात करने आया हूँ औरा ऑ अच्छा तो कुछ कrafि सपैसे चाहिए क्या अ यह क्या सुनलतर मेरे भाई की और तेरी बेटी की शादि करवाइंगा इसा बच्मन में अहां हो गया था अच्छा तो तुम्हारा भाई क्या करता है आ होटल में काम करता है यहां कितनी अब महीने का सथ्धेम जो मिलता है भुकेश कारवri का कृफर माली के भिक मैंद्यसर तुम्हारी पशेयर कितनी सैर मतलब Ihren बैस हजार ना यह से है कeddar तुमारी पगार कितनी है? पाच हजार मालिक मकेश सर उसका टावल अपने कंदे पे लेकर अपना चश्मा उसे लगा दो सर वो ब.. डू वाट आइसे कैसा लग रहा है? अच्छा नहीं लग रहा है क्यो? सूट बूट पहने वाले आदमी ने टावल डाल रखा है लूंगी पहने आदमी ने काला चश्मा पहन रखा है यह देखने लायक नहीं है क्या सच में? तुम लोग जाओ अब यस सर अगर तुमारे भाई के और मेरी बेटी की शादी हो गई तो उन दोनों की जोड़े भी कुछ ऐसी ही नजर आएगी मानता हूं एक समय में तुमने पैसे से मेरी बहुत मदद की थी उससे इंकार नहीं कर रहा अगर चाहो तो मुझसे वो पैसा ब्याज सहित वापस ले लो लेकिन एक बात कहूं अगर तुम यह सोचते हो कि यह शादी हो सकती है तो दुबारा मेरे घर भी मताना फिलाल मुझे बहुत काम है तो चलता हूं और हां इतनी दूर से आये हो तुम खाना खाकर जरू जाना अब सुन्दर एक मिनिट तो मैं मेरा दोस सुन्दर समझ कर आया था लेकिन मेरे सामने तो पैसे वाला सुन्दर खड़ा है अगर यह पता होता तो मैं नहीं आता चलो कम से कम तुमने खाने के लिए तुपा बहुत खुशी हुई चलता हूं चलता हूं जी क्या हुआ बिटा सुन्दर से मिलकर आया क्या कहा लड़की की कुंडली के हिसाब से दो साल तक कर सकता कह रहा है तुमने क्या कहा अगर कुंडली में ऐसा है तो हम क्या कर सकते हैं इतने सालों के तो दो सालों रुक जाते हैं पात तो सही है कि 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 वहां किसी ने आपका अप्पान क्या क्या भीया अरे ऐसा ऐसा कुछ नहीं है लेकिन तू ऐसा क्यों पूछ रहा है भीया बच्पन से आएने में अपना चेहरा कम देखा है आपका ज्यादा देखा है आपके अरभाव को समझ सकता हूं लेकिन एक बात है भाईया अगर आपके सर जुकाने से गोरी से मेरी शादी होगी तो मुझे यह शादी हर्गिस नहीं करनी भाईया इस जन्नम में तो क्या किसी भी जन्नम में नहीं करनी मुझे अरे तुमारे होडल का टीफीन बहुत बढ़िया है थैंक सार यह साथ तो आप लोगों की दुआ है की स्केशिया गांसे फश्टं करो ना अब हम क्यों मजाग करेगा तुम अमारा दोस्त नहीं है ना हम तुमारां चाचा ये ना तुम पागल हो गया क्या जबान समाल कर बात करो देखा आपने इसकी बत्ता बीजी अरे भाई पैसे हुए हम सौ रूपे दिया हमने बिलका पैसा काट के वाकी पैसा वापस देने को बोला तो यह हमको पागल बोल रहा है ऐसा क्यों कर रहे हो भाई पैसे देदो एक घुज़ा पहले तो अपना अरे मैं क्यों बिलबर उभाई अभी तो मैंने कुछ खाया ही नहीं तो फेर नो अंध्रिया मन करके अंदर आओ और खाना खा करके वापस जाओ अरे क्या लवड़ा हो रहा है देखो मदू पैसा नहीं दिया और फिर दिया बोलकर जूट बोल रहे हमारे स चाहुआ पैसा दे तो हमें ऐसे चला जाएगा आपने और साड़े बतिस रुपे दो बराबर हो जाएगा इनकी बात और सुन लो हमसे यह उल्टा पैसा मंग रहे हैं आपका बिल कहा है यहीं पर तो है और अपरे दोका है दोका एक सो बतिस रुपे पचास पैसे कैसे हो ग साल के जो मेरी सर्विस है इतने लोगों को देखा तरीज से बेकार में जगडा क्यों करना चाहते हो इमानदारी से बिल भर ना पड़ेगा नहीं दिया तो सर काट दूंगा अपना हाथ को हमारे पास पैसा नहीं है पहले मेरा है छोड़ यह कितने का होगा हमें नहीं पता यह चुराया हुआ है ना क्यासा लग रहा हूं बहुत बड़िया ठीक है तुम जाओ अच्छी अरकत दूसरी जगे पर मत करना नहीं तो तेरी टांग तूड़ जाएगी तुम्हें अगले माहने से पागार सो रुपया बढ़ा का देता हूं अगले माहने से तेरे पागार मैं तुम्हें दूंगा सो रुपए कट करके जाओ अपना काम करो चलो जाओ जाओ मास्टर जी मास्टर जी अजब से पोस्ट ऑफिसर घर एक हो गया चैन से खाना में नहीं खा पाता और सब को टाइम से टन करना पड़ता है कि सुनिया जी शाम को लड़की को देखने के लिए लड़के वाले आ रहे हैं तो आप भूल जाएंगे यसलिए सब्सक्राइब यह 36 वा रिष्टा है पहले वालों कोई पसंद निया तो इन लोगों कैसे पसंद आएगा और तुम कह रही हो कि मैं भूल जाओंगा कि अले क्यों ऐसे चिल्ला रहे हूं बोल रहा हूं ना रहा हूं हां बोलो क्या चाहिए दो इंग्लेंड कवर और दो काट चाहिए सर यह लो हां ठीक है और यह बाकी के अले गोपाल तु ऐसे बाहर क्यों खड़ा है अंदर आना कुछ नहीं यार तेड़ी खोपड़ी गरम थी तो मैंने सोच और परिशान ना करों इसलिए बाहर ही खड़ाओ गया अच्छा बता किस पर चला रहा था तू अरे किस पर चलाओंगा मेरे लिए तो शनी मेरी आते कोई अब क्या समझ में इस से सब मेरे ही कर्म है पतानी कौन से जन्म का पाप भोगत रहूं मैं इसकी कुंडली में शनी बैठा लगता है दूसरे को क्या दोश देना कैसी बात कर रहा है बच्ची नहाराज हो जाएगी रोजना तो सुनती है मेरी बात उसको भी आदत पड़ गई है जोड़ो यह सब तुम यहां आए हो लेटर यहां मनी ओडर के लिए यही ना अच्छा सुनो मैं एक बात कहूंगा बुरा मत मानना हां अरे क्या बात है बताना है जितना भी कमा रहे हो सब अपने भाईयों पर खर्च कर रहे हो कुछ अपने लिए भी बचा मेरे बारे में तो पता है नो तुम्हें अपने भाईयों को खूब पढ़ाय लिखा है और खूब तकलीफ सही मैंने आज वो अच्छा खासा कमा लेते हैं लेकिन पीशे मोड कर नहीं देखते हैं मैं इस लैक बिनी कि अपनी बेटी की शादी किसी पीन से करवा सकूं मैं न जय कर दोजे मैं मैं में जो था रद बेटे कर ते में देखते हैं में में लेका स nós सकता हैं में पीने से कर दो अचादी और खकी भारा सushman को falls सके बांकचरन ष्ँटी से कर वारे मैं आपर भाईयों कि सिर प्लाफ और पार relação है यहां शेखर कौन है मैं हूँ क्या हुआ आपका मन्योडर आया है यहां साइन कीजिए अरे मधू अरे शंकर चाचा आप है एक स्पेशिल चाला आई यह बैटकर बाते करते हैं मतिये कैसे आना हुआ कुछ नहीं बेटा शहर से बड़े-बड़े लोग आये हैं अपने गाउं में फैक्ट्री लगाने के लिए बगीचे के बंगले में रह रहे और सुनों इससे पहले तो मोटर मेगानी का काम करते थे तक तक देंगे तो पिर मैं आता हूं क्या अरे तुम्हें आती है क्या अरे मैं तो हर काम जानता हूं यह पीजए जनारदन सर्न हम लोग जान फैक्ट्री बना रहे उस साइट को देखने के लिए कुछ इंजिनियर तो स्टेशन पर कार भेजना मत भूला थीक है सर शंकर ने कहा था कोई नया ड्राइवर आएगा मैं उसे का इंतिजार कर रहा हूं अगर वह नहीं आ तो मैं खुद जाकर उसे ले आऊँगा तुम गोपाल राब के भाई हो ना अगर जी सर उस दिन मैंने तुमारे भाई को कह दिया था कि यहां पर शादी की कोई बात नहीं करेगा फिर तुम यहां क्यों आयों मैं उसके लिए नहीं आया हूं सर आपको ड्राइवर चाहिए ऐसे शंकर चाचा ने कहा था इसलिए आया हूं ओ आइसी लाहिसेंस है क्या है सर ओके यह कार लेकर स्टेशन जाओ तुमारे साथ मेरा पीए जाएगा ठीक है सर और एक बात तुम कौन और कहां से आये हो यह बात मेरी बेटी को बिलकुल पता नहीं चलनी चाहिए समझ गए ना ठीक है सर जाओ पता नहीं अपनी जवान पर कायम बिले गए यह नहीं करोड़ों रुपे देने पर भी वह हैसान फरामोशी नहीं करें अरे नानी मा चावल यहां नहीं यहां है आ मुझे पता है नीचे गिरे हुए चावल उठा रही थी अच्छा सुनों टाइम हो गया है खाना लगा दूं क्या सुबह राओ जी रास्ते में मिले थे उन्हें खाने पर बुलाया है वह आ जाएं तो साथ में मिलकर खाएंगे ठीक है मा जी आये जी आये आपी का इंतिजार कर रही थी क्या सोच रहे हो इसे अपना ही घर समझो आव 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 यह क्या नानी बिखारी को अंदर लेकर क्यों आई बिखारी नहीं कहते यह तो अतीति हैं अतीति की सेवा करना पुन्य का काम होता है अतीति दे अगर तुम्हें सेवा नहीं करनी है तो वापस बेजदेती हूँ बेचारा विकारी है भीग मांगता है ऐसा कहकर इसकी बेजद्रति नहीं करूँगे जाओ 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 बद बाश कहीं का माजी भीग दे दीजे ऐसा कहा होता तो पहले तुझे बाहा निकाल देती माजी इस तरह से कह रहा था और गर में आ गया चल निकल यहां से विर से आया तो टांगे तोड दूँगी कभी दिखाई मत देना मुझे मैंने चावल कहां सुखाई है मुझे वहां तक लेकर पहले लेकर तो चल यहां है पता है मुझे अपनी लाठी यहीं पर रखी थी कहां गई यह लिजे माजी क्या मांगा था भीक चाहिए भीक चाहिए मारुवी तुझे सुभा सुभा भीक मांगने आ गया है इसा सबक सिखाऊंगी कि दुबारा नहीं आएगा कहां मेरी लाठी है यह रही हां बोलो यहां ओ क्या हुए नानीमा जरा पास आओ ना कहां था ना वापस बताना अपनी शकल में इसके बाद वापस आज़े आप पता है यहां से अनानीमा अरे उससे क्या समझ रही हो वो अपना सूंटी था वो तो मुझे पता है उसमें घलत काम किया था ना इसलिए मार रही थी उसे सुबाराम आएंगे तो यह उने भी मारेगी ठेक है भाईया शैंकर काका हां बेटी मेरा से बहुत दर्द हो रहा है किसी को बोल कर एक स्ट्रॉंग कॉफी बनवा कर भेज़ दीजिए लेके आता हूं बेटी गोरी गोरी सूट वाली कॉफी पीलो सरदर्द कीक हो जाएगा चाचा कॉफी मैं ले जाऊंगा आप अपने काम कीजिए आचा बेटा है कॉफी कौन हो तुम जी मैं आपका नया ड्राइवर हूं आपने कॉफी मंगवाई थी ना तो लेकर आया हूं तुम्में अकल नहीं है क्या आने से पहले नौक करते हैं पता नहीं है मार्फ किर्जे गलती हो गई हम ठीक है ठीक है यहां रगदू और जाओ यह क्या है सोट कॉफी आपको सरदर्द है ना शट अप तुम ड्राइवर हो या डॉक्टर मैंने सौट की कॉफी मांगी थी जितना बोला जाए उतना ही करो दिमाग चलाने की ज़रत नहीं है और तुम यह क्यों लेकर आए घर में की आए नहीं है क्या यह पक्ड़ लेजाओ कि क्या तो अरे बहाई मसाला बटा है क्या नहीं है सुबह ही 500 बड़ा बनाया था को ले चुद निवागे एक मारूं का सरपे बड़ा से मेरे होटल के बड़ा पत्तर शेकम नहीं है वैसे एक बड़ा बच्चा हुआ है लागे दूंगा नहीं चाहिए मैं डोसा खालूंगा किसमात अच्छी दिसकी बॉसमा इतनी वालो और खालो बेटी प्लीज मा नहीं चाहिए मेरी बच्ची खाले ना इस ट्राविर को देखती हुना तो गुसा आदा है मुझे क्यों उसकी नजरे ठीक नहीं है मां हमेशा गुर्दा रहता है मुझे वह ऐसे देख रहा है तुम्हें कैसे पता इसका मतलब तुम भी तो उसे उसी तरह से देख रही होगी ना कि तुम्हें सिर्फ उसका शरीड दिखाई देता है बेटी उसके मन में छांक कर देखोगी तो ऐसी बाते नहीं करोगी भाई साब नमस्ते यह समान अमान लेकर आज आप कहां जा रहे हैं चोटा भाई शहर में डॉक्टरी की पड़ाई कर रहा है ना अच्छा ठीक है मैं चलता हूं अरे भाई रुको रुको कहां जा रहे हो अंदर जाना है वह लेट्डू काला जामनों चकली है तुम ठीक तो हो ना इसे बेचने के लिए तुम मार्केट से मज़ कर आए अरे यह मेडिकल कॉलेज है जाओ यहां से बात नहीं है इसका भाई है ना इसी कॉलेज में पढ़त सब लोग आ गए सर कुछ लोग का अना बाक्ति है फिर शुरू हो जाएगा ठीक है कॉंगेस जार थेस थे कॉंगिन थे यहां सब लोग तेरी बाई को बाई है अरे गोपल जेए फेसे कॉय तारीफ करता है का मेरा बाई है आ वहां पडस्येखर यह मेरे ड़ेडिया थेड़ी कर दक्सुर्णलडब पल्लिश कार्ति है जुट्ट है जीए अपने बाई डॉक्टर पढ़ रही अपने लिए गर्व की बात है लेकिन अगर उसे कहना पड़ा कि मैं गाहँवाल उसका बड़ा भाई हूं तो उसे शर्म आ जाएगे वहाँ पर बहुत बड़े बड़े लोग है ना हम यह खड़े उके देखते हैं डियर स्टुडेंट्स अपने कॉलेज की ये रज़ जहनती है इस उसर पर अपने कॉलेज के लिए गर्व की बात है और हम सब के लिए खुशी की बात है अपने फाइनल ये स्टुडेंट मिश्ट सेकर इंडिकेशन आफ कैंसर इन दा नियू मिलेनियम इस बात पर एक भी आया था इतनी चोटी उमर में उन्होंने ऐसा अद्बूत्वे पर लिखा इसलिए मिस्टर शेकर को एप्रिशेट करते हुए अपनी तरफ से और कॉलेज की तरफ से उन्हें गोल्ड मेडल देने का फैस्ट ला लिया है हुआ है यह तुम दिलो मुट किया तुदी हाई कोड के जज शुरी राम मोहन राओ जी उनसे अनुरोध करूंगा कि वो अपने हाथों से उन्हें गोल्ड मेडल प्रदान करें अजशन हो राम मंदाराने ऊपया समर्दानों अबसका यंदर कोमा मंदाराने से उन्हें इसिता के अगरो यह क्या है ठीचए लगो funktioniert क्रुकर खिश् 자्र φरेंगा इंदर को संना हाँ यह क्या संदेनी च्णूण कोति करने नियुक्त वील्यीन है इन नेको चलो दिखले यहां से, भाया, हटाओ, तुने मेरे भाया की उपर हाथ उढ़ाया, तुरी तो, भाया, मैं इसे छोड़ूँगा नहीं, चांट से बार दूँगा मैं इसे, चलिया, आईए मेरे साथ, दियर स्टूडेंट्स, मैंने जो कुछ भी आज किया है, आप लग जो मेर मुझे पढ़ने के लिए नहीं भेजा होता, तो मैं भी आज काओं में खेटी कर रहा होता, सिर्फ इनके कपड़े देखकर आज इनका अपमान किया गया, अगर आपके सामने में अच्छे कपड़ों में खड़ा हूँ, तो यह सब इनकी महरबानी है, मैं सफेद कोट पहन क कर एक डॉक्टर बन जाओं, इसके लिए ही जिन्दगी भर मेहनत करते रहे, इनका कर्स में कभी नहीं उतार सकता, तीर फ्रेंड्स, मैंने अपने माबाप को नहीं देखा है, मगर जिन्दगी भर मुझे मा का बाप का तो रुख प्यार दिया है मेरे भाहिया ने, मेरे लि मेरे सपनी के लिए जिन्दगी कुर्मान करने वाले ये है, बगवान के समान, टेवता जएसे मेरे भाहिया का, उस वाँच मैन ने आज अपमान किया है, प्रियाको के साब ने अपमान किया भाहिया अश्क कि अभूआ कि अहीं, भूच्छी हुआ हुआ अभूआ है ა है अने है अर्म है, कर दो दो इस दो इस आर्म एड़े यह कौन है इनका नाम आनंद है मालिक के पार्टनर के बेटे हैं इनके साथ ही मालिक के बेटे की शादी होने वाली है मिट मैं फ्रेंड्स ही इस विना है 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 मैंने बताया थाना शी इस गौरी मेरी होने वाली हाँ शी लुकिंग ग्रेट ना या या अलो यंग मैं अवा यू फाइन अंकल गॉड ब्लेस यू क्यों बेटा कैसे हो मैं ठीक हूं आंटी मम्मी पापा कैसे हैं एक्टम ठीक है आपको और अंकल को याद कर रहे थे साथ में गौरी को भी मुझे बोला कि इसका ख्यालक निकलिए चलो अंदर चलो सब मिलकर नाश्ता करते हैं चलो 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 एक्स्यूज मी सामन वही ने दीचिये नौकर ले आएंगे आप लोग अंदर जाएंगे आप लोग अंदर जाएंगे ले अंदर जाएंगे जाएंगे वह दूप सेहत के लिए अच्छी नहीं है ऐसे लिए नीचे कर दी थैंक्स कभी बात नहीं अज किसमत तुम्हारा बहुत साथ दे रही है सिर्फ आची नहीं हमेशा मैं लखी होती हूं मेरी बात मानो खेलना बंद कर दो वरना तुम्हारी जेब खाली हो जाएगी है अपना पैसा है चाहे तुम्हारे पास रहे या मेरे पास अच्छा वो सब छोड़ो चल जली से काट बाढ़ो बाढ़ो कल सुबह आजा लगी के सब ए वाहं चालक कि दर हो कि हम द्राइवर तुझे भोल राहें इदर आओ तो समझ में आया क्या वहां चालक की बोलते हैं तीक है चार पैप्सी की बोटल लेका है ठीक है वहां कहा जा रहा है फ्रीज अंदर दो है ना फ्रीज कि यह लीजे सर कोल्डरिंग ओपन करूं क्या कोई ज़रूत नहीं मारक दे मैं चलता हूं सर एक बात बता पैर में तेरे पहिये लगे हैं क्या हर वक्त चलता हूं चलता हूं बोलता जाता है वो नहीं सर काम हो गया घर जाना है अब किसने का काम हो गया अभी तो बहुत काम बाकि घर जाने का बस बहाना चाहिए कि अपना हाथ दो अरे हाथ दो यार इस बालू में जितने भी कंकड़ है उससे गीन के हमें बता तब तक हम लोग अपना हाथ खेल रहें ठीक है जा तो फिर से आ गया मैंने गिन लिया सर इतनी जल्दी गिन लिया हाँ जी एक लाग चार हजार दो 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 हैं पूरे हैं मैंने तो किन लिया है सर आपको शक है तो आप भी लिजे कर दो कर दो कर दो अब बेटा मधू कल सुबह जल्दी आ जाना क्यों चाचा कल मालकिर का जनम दिन है ना अच्छा हाँ है क्या क्यों मधू कर करें जाओंगी तो मेरी पसंद के जोड़ियां लाकर दो गrena ठीक है कर के और कि करा दो कि पिज़ए गए है यह ज़ानी है अधिका यह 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 तो यह ज़ानी है आपको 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 इसलिए मैं तुम्हें कम आखके देख रहा था यह रियली इंटेलिजेंट जो हुआ उसे भूल जाओ आज से हम दोनों फ्रेंड्स हुए सर आप बड़े हैं दोस्ती में छोटा बड़ा क्या होता है कम ओन अच्छा क्या ही यह वो वो कुछ नहीं कुछ नहीं अरे कोई बात नहीं दिखाओ न मुझे दिखाओ आज मालकिन का जन दिन है ना सर मालकिन को देशी चूडियां पसंद है यह तुम्हें कैसे पता और मजलाओं को चूडियां तो पसंद होती है ना वैसे यह देकर मालकिन से क्या कहोगे और क्या कहूंगा जन दिन के शुब काम ना यह दूंगा बस नो गवरी के पास इतने स दोस्त को तो आती है ना, I want to be your hubby, ऐसा कहो, क्या मतलब इसका सर, इसका मतलब यह है कि तुम सौ साल खुशी के साथ जी हो, यही मैं भी बोलने वाला था, एक बार और बताए, I want to be your hubby, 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 क्यों, समझी नहीं क्या, तिरा ड्राइवर तिरा पती बना चाहता है, कि अच्छा है ना, जब चाहे जहां जा सकती है, मेरे घर के नौकर होकर, मुझ से शादी करना चाहते हो तो, तुम्हारी इतनी हिम्मत, क्या हुआ इंसल्ट हो गए क्या, मालकी ने मारा क्या, ए, क्या हुआ ? चेहरा क्यों बुर जाए हुआ हूआ है, बहुत दर्द हो रहा है १ क्या क्या थर बता ना, तू नहीं बताःगा तो हम्हें कैसे बता चलेगा कि दर्द कितना हो रहा है, थोड़ा दर्द हो रहा है .... तुने जुतना और थिंसे सोगने जैदर वह केना है तुम जाओ बेटा ये क्या आप पागल हो गई है क्या इसने आनंद पर यह अब नि हीना अदित अब रोक रहे हैं य। मेरे टाई विटा है तौम याओ तुम जलो मेरे साथ झाल झाल शंकर काका हाँ चुटी मालकेन मधू अब तक नहीं आया अभी तो नहीं आया वो क्यों वो काम छोड़ का चला गया ना बेटी भाईया क्या है उस दीदी ने दिया है मैंने गलती की है लेकिन वो सब अंजाने में हो गया और जो अंजाने में होता है वो गलती नहीं होती उसे माफ किया चाह सकता है ना आपके बच्पत की को और ही को आज और में चोड़ देती हूं रहने दीजे कोई बात निंग चलिया ना रहने दीजे कर दो कम से कम चादा ले लीजे रहने दीजे ले लीजे ले लीजे ना प्लीज लीजे लुटिटे लीजे लीजे लुटे मानुटे लीजे लीजे लुटे लुटे हैं गोरी उन लोगों ने उस जमाने में मेरी मदद की थी ये वाद सच है और उसके लिए मैं उन लोगों को सौ गुना ज्यादा देने को तैयार हूँ लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि मैं तुम्हारी बली चड़ा लूँ उन लोगों ने जो पैसे दिये थे वो आप लोटा देंगे पर उन्हें जो जुबान आपने दी थी उसका क्या आप मोगर सकते हैं पर आपकी बेटी होने के नाते मैं नहीं कर सकती गौरी मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ यह समझो तुम्हारा फैसला गलत है नहीं बापा मेरा फैसला कभी गलत नहीं हो सकता मतलब करोड़ पती के बदले तुम्हें एक भिखारी से शादी करना चाहोगी येस अगर चपल सोने की बनी हो तो उसे मैं आपके आशिरवात से सारे कामवलों के सामने उनसे शादी करना चाहती हूँ हमें मजबूर मत कीजिए कि हमें किसी रजिस्ट्रार ओफिस या मंदिर में जाना पड़े प्लीज उसने तो तुम्हारे उपर भी हाथ उठाया है लेकिन मुझ पर नहीं अंकल मेरे एगो पर वो पढ़ा लिखा नहीं है मैंने ही उसे कहा था वॉन टूबी और हभीब कहने के लिए हां गौरी लेकिन उसके लिए मैं तुमसे माफ ही नहीं मांग रहा हूं क्योंकि अगर मैं मैंने वो बता दिया होता तो तुम्हारे मन में किसके लिए प्यार है कभी नहीं जान पाता अनंद मुझे सब पता है अंकल वो बच्पन से ही गौरी को प्यार करता आया है उसका दिल बच्चे की तरह साफ है और वो बहुत मासूम भी है एक बात मैं सच सच बताओं उसके अंदर जो सिंसेरिटी है वो मेरे अंदर नहीं है वो ही तुम्हारे लिए सही पती है अल्दी बेस्ट कौरी पापा आपने बुलाया मुझे हाँ बेटी तुमसे जरूरी बात करनी है बताएगे ना पापा तुम मेरे घर में एक राजकुमारी की तरह रही हो उस घर में जाकर तुम बरतन घिसकर लकड़ी का चूला जलाकर कैसे जीपाऊगी तुम्हारी पसंद से इंकार नहीं है और सिर्फ इसी वज़े से मैं उससे तुम्हारी शादी करवा रहा हूँ पर अभी तुम्हारा पिता होने के नाति में तुमसे कुछ मांगता हूँ वो दे पाऊगी चाहे तुम्हें कोई भी तरीक अपनाना पड़े तुम अपने पती को उस घर से बाहर निकालोगी मैं उसके नाम पे कॉटन मिल कर दूँगा इससे वो खुश भी रहेगा और राजा की जैसे जीए यही सब मैं तुम्हारी खुश ही के लिए कर रहा हूँ बैटी आठे तुम्हारे पती के नाम कुछ तो होना चाहिए ना मैं तुम्हारी जिनकी को खुश्रूमा देखना चाहता हूँ तो तुम्हें उन चार भायों से अपने पती को अलग करना होगा बोलो क्या यह कर पापा मैं पूरी कोशिश करूँ गोपाल एक बात याद रखना जिन भाईयों के लिए तुम मेरी बहन को मना कर रहे हो जब वो अपने पैरों पर खड़े हो जाएंगे और उसके बाद जब उन लोगों की शादी हो जाएगी तब वो लोग भी ना सोचे समझे तुम्हें सड हम साधू लोग हैं आप धर्म प्रभू हैं दान कीजिए मैंने कहा दान कीजिए कि नहीं मुझे क्या का आपको धर्म प्रभू कहा यह संटी को इडली बांदो आहां आहां आप बहुत बड़े दानी हैं आप जिसे लोगों के कारण ही समय पर देश में बारिश होती है और कम नहीं होता है स्वांटी सादू जी को मसाला दो सा मसाला बड़ा दो ठीक है आज तक मैंने दानविर कंड का नाम सुना था आज आपको प्रतेक्ष में देख रहा हो प्रभू अरे मस्त मंजा आया स्वामी जी को उप्मा और चिल्ला चट्टी लगा करके उपर से वादाम ड मैं आपने हाथ हों से देख थो काने में नहीं सब्सकों नहीं कर रहा हूं आ इसके चार लगा के इसको भार कर दें बड़ा चला के मार दूं क्या नहीं मर जागा यह मटरकेस मेर ओपर आ जाएगा यह बात है तो फिर इडली से ही मारता हूं यह पापियों तुम जैसों के कारणी बारिश नहीं होती भुकम पाता है नमस्ते मालिक हाँ नमस्ते शंकर जी बोलिये क्या बात है कुछ नहीं मालिक मालकिन के लिए घर वालोंने कुछ समान बेजा है ओहो यह बात है बेटा गौरी हाँ बाया आपने बुलाया नमस्ते चोटी मालकिन मालिक ने आपके लिए कुछ समान बेजा है इस लिस्ट के इसाब से आप सारा समान चेक कर लीजिए यह सारा समान वापस लेकर जाए और मालिक को दे दीजिए क्यों बेटी जैसा कह रही हूं वैसा घीजिए ले जाए इसे यह तुमने क्या किया गोरी? तुमारे पिताजी ने इतने प्यार से समान भेजा था तुमने वापस लोटा दिया वो क्या सोचेंगे? कोई भी कुछ भी सोचे अगर कोई किसी को कुछ भेज रहा है तो उसके स्टेटस के हिसाब से भीज़ना चाहिए ना मुझे ऐसे समान भेजियो उन्होंने मुझे उस सबकी कोई जरुत नहीं है तो फिर मैं वो समान क्यों हूँ? क्युछ भी स्ट्रोंट तो फिर मैं वो समान क्युम्ग गावरी, गावरी, आये पापा, ये क्याक्या वेट्टी तुमने, मैंने क्या किया, और क्या करना चाहती हो तुम, मैंने कितने प्यार से तुम्हारे लिए सामान भेजा था, और तुमने उसे वापस लोटा दिया, कुछ कमी थी तो मुझे कहती, इस तरहे वापस को भीजवा दिया तुमने, कुछ भी कमी नहीं थी बापा, जो जो जरूरी था वो था लेकिन जो जरूरी नहीं था वो भी था वो क्या था हर चीज पर मेरा नाम था इसमें घलत क्या है बेटी पापा जिस दिन मैं इस घर की बहु बनकर आई थी उसी दिन इस घर की सदस्य हो गई थी अगर आपकी बेजी हुई चीजे मैंने रख ली तो जब जब मैं उन् मैं जैसी ही रहने दीजिए मैं इस घर में जैसी हूँ बहुत खोश हूँ बाबा अम वेरी हैपी विद वो और अगली बार आपको कुछ भी भेजनी के ज़रत नहीं है बाबा प्लीज बेटी होकर आपकी इच्छा पूरी नहीं कर बारी हूँ इसलिए मुझे मुझे माफ क कि अधरा कि अधरा कि अधरा कि अधरा कि अधर जी के घर में फंक्शन के लिए चलेवी लेट डू बंसूर पाग ले जाकर यह कपता हो गया है ना वहां से अभी दे कोई बीए इंसान नहीं आया है उनके घर जाकर पैसे मांगने के जिम्मेदारी नहीं है तुम्हें आपका दिमाग तो ठीक है ना उनके घर कोई जिन्दा होता तो लेके आता ना ठीक है जाओ क्लिंड करो पब्लिक पब्लिक नानी जी मुझे आशिरवाद दीजिए अरे यह क्या कर रही है बिटी आज शुप सावन का शुक्रवार है मुझे इसी अभागन औरत का आशिरवाद क्यों लेना चाहती है तू यह ठीक नहीं है बिटी नानी जी माथे पर तिलक लगाने से कोई सभागिशाली नहीं बनता है इंसान की सोच अच्छी हो तो सब कुछ अच्छा होता है तीन पीडियां देख लिए आपने तो आपका आशिरवाद नहीं लोगी क्या अगर एक बार आपने आशिरवाद दे दिया तो सौ सालों तक सभागिवति बनी रहूंगी मैं आशिरवाद दीजिए मुझे उट्थो बेटी यह लीजे गोरी खाना बहुत अच्छा बनाया तुमने तांक यू एई ऐसा खाना खाये बहुत दिन हो गए थे सच में बहुत बढ़िया था है ना सही कहा तुमने इसलिए तो गपर गपर खा रहे थे भावी सच में खाना बहुत अच्छा था बेटी सब्सी में मसाले की पुडिया डाली ती या पिर मसाले पीस कर डाला था तब भी तो इतना ज्वाद था मैंने कहा था ना हाथ दो ले अब हांद हो सकता हूँ भाईया सुनो क्या बात है देवर जी आपने खाने के बारे में कुछ नहीं कहा सब्सी बहुत अच्छी थी भाबी थांक यू भाबी ये लीजिये भाइया आप भी लेजिए बिटी मुझे माफ कर दो यह आप कैसी बाते कर रहे हैं बाहर नहीं भूल पाया लेकिन तुम्हारे बारे में गलत सोचा था और यह गलत बात है ना उस दिन शाद्य होने के बाद तुम्हारी और तुम्हारे पिता की बात मैंने सुन ले थी तो मुझे और मेरे भाई को अलग कर दोगी यह सोच कर डर गया था लेकिन कल तुमने अपने पिता कुछ जवाब देना वो सुनकर मेरे दिल को शांती मिल दी मन ठंडा हो गया बिटा मैं यहां तकलीफ उठा रही हूँ ऐसा मेरे पापा ने सोचा पैसे नहीं रहेंगे तो तकलीफ उठाते हैं ऐसा उन्हें लगता है पर ज्यादा पैसा होने पर भी इंसान तकलीफे उठाता है यह बात उन्हें नहीं बता है मैं यहां जैसे भी हूँ बहुत खुश हूँ बहुत अची बात बोली हम दूध है या पानी पता नहीं लेकिन तुम चीनी हो यह पक्का है तुम हमारे घर की बहु हो यह हमारी खुश नसीबी है हम नसीब आले हैं आप लोग नसीब आले नहीं बहुत मेरी बनाए हूं सब्जी में कोई स्वाद नहीं था पर आप सब आना तो मैंने ही बनाया था ना भाईया किसी में भी नमक नहीं था आप नहीं कहा सो कहा आपके दूसरे भाई ने तो खीरे की सब्जी अच्छी है यहां तक कह दिया था कि मुझे पुराना लगे सही तो कहा आज मैंने खीरे की सब्जी बनाए ही नहीं थी भाईया इतनी देर हो गई है यह आखिर है कहां पर ठीक है सुबराओ शाम को घर आकर मिलता हूँ हाँ ठीक है सुबराओ जी जरा यहां पर आईए अच्छा मेरा नाम आपको कैसे पता सिर्फ आपका नाम ही नहीं आपके बारे में बहुत कुछ पता है बहुत बता है अडरिया मैंने सुना है कि आप बीड़ी में स्टायल में पीते हैं तुम्हें किसे बता आया कैसा पर पीकर बताइए न अरे इसमें क्या है यूस निकालो उसके बार इसे मसल के फिर हाथों में लेके पूरे ताइल के साथ हमें काम करते हैं बीडी मैं पीता हूं और आप बताइए मेरा स्टाइल आपको कैसा लगा देजे नो अरे नहीं है वह जो जाओ यहांसे माचिस नहीं है सुबर सुबर कहा से टपग्या यह जो जो किया दून रहे हूं भाबी कुछ नहीं यह सही इससे इडून रहो ना कोई बात नहीं लेलो लेलो तेंक्यू भाबी अब भाइया आप नहीं जा रहे हैं अब एक मिनिट मैं पानी गर्म कर देती हूं होता ही आपको बुला लूँगे अरे मुझे गर्म पानी नहीं थेंडे से नहां डिया है बस दो मिनिट में गर्म हो जाएगा इतनी थंडी भी थंडे पानी से नहाएंगे तो तबियत खरा शेखर है आप उसके रखवाली करती हैं क्या भावी है क्या देवर है बहुत अच्छा क्या पीरा है वो बीड़ी बीड़ी वो तो अभी पी रहा है इसलिए पता चल गया ऐसी बेकार के चीज़ पीकर तब्यद खराब हो जाएगी कहो से वो कोई रूई से बनीनी सिग्रेट पी रहा है ना फिल्टर्ड हाँ हाँ वही तो वही वह पीने के लिए बोलो देखो मैंने ऐसा काई यह मत बताना हाँ हाँ सीटियो अची मुचा लेते हो काफी भी लो तुम जाकर नहालो यह काम मैं करते देती हॊंगा जब तक तुम आओगि रेडी हो जाएगा रहने देजेजूत अपना कपड़िकरonta जायो फें थीक है काफ है सब्सक्राइब मेरा कपड़ा रखें ले लो अरे यह क्या कर रहे हो वह कपड़े पहन कर जाओगे तुम हाँ अच्छे नहीं लगेंगे ना हाँ इसलिए भाईया एक्सरसाइज करके अपनी भूख बढ़ा रहा हूं सुबह से मैंने एक बुन पानी तक नहीं पिया है इस्वन्टी इदर क्या है इदर ना इस्वन उससे भी खाना खाने के लिए बोलना ठेक है भाईया क्या बात है राजकल दुम देखनी रहे हो यह बात पूछने के तुमने मुझे बुलाया मैं किसी जरूरी काम से जा रहा था अरे इतना अर्जन काम क्या तुझा तुम लोगों के जैसे निठला बैटा हूं जो दीन बर बैठके ऐसे बखवास करता रहा हूं चित्रा तेटर में इंग्लीश फिल्म लगी ये टाइनिक वह देखने जा रहा हूं तुम लोगों कभी टाइटेनिक फिल्म के बारे में सुना भी है क्या नहीं सुना चाहिए तुम लोग तो पुरानी ब्लैक और फिल्में देखने के लाएक हो अरे मेरे जैसे इंग्लिश फिल्में देख के जेंदर नॉलेज बढ़ाना चाहिए समझ गया है चलता हूँ फिल्म देखके आने के बाद कहाने भी सुना दूंगा भावी ने बहुत अच्छा खाना बनाया है चिकन फ्राइ मच्छी करी मटन कूर्मा अंडे की सबजी और चिकन बिर्यानी नजीर खाना है भाई मसाला दबाके डाली होंगी ना है तुझे उस सबसे क्या करना है तो तो जानी इंग्लिस फिल्म पूरानी फिल्म अच्छी है अपनी को कपी करके उन लोगों ने फिल्म बना है सब समझता हूं मैं वैस उन्होंने ना मदाल कर टाइनिक अपनी फिल्मे नदी था मद्र के ना है इस के सब्सकं घुरोमें कि भावी आपकी शादी में सब लोगों को सेंट मैंने ही छिड़का था सच कहा रही हूं भावी सुनकर कितना अच्छा लगता है यह लो ए चिकन पीस और लो हाँ डालो भावी मेरी भावी बहुत अच्छी है अब आपके लिए कॉटा है यह क्या गौरी पता इसे चिकन बहुत पसंद है इसे क्यों नहीं दिया तुम्ने अरे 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 यह यह अपका बहाई है मुझे तो पता ही नहीं था, आज तक एक बार भी मेरा चहरा नहीं देखा है, देखेगा तब तो मुझे पता चलेगा ना, कि ये महाशे मेरे पती के भाई है ये बचपन से ही बहुत शर्मिला है बेटा थोड़ा शर्मिला होना ठीक है भाईया, ये तो कुछ जादा ही हो गया देखो कोपी, मैं तुम्हारी भावी हूँ, और भावी मा के समान होती है और अपनी भावी से कोई शर्माता है क्या? तुम अपनी मा से शर्माते थे क्या? ये लोगए अब बहुत अच्छी है हैपी बर्दे बेटा हैपी बर्दे बैया चनम दिन बहुत बहुत मुबारको भाईया ओम केश्वाय नमा, ओम नाराय नमा, ओम माधवाय नमा, ओम गोविंदाय नमा, ओम विश्णाय नमा सुनिये, आप दोनों समझी अपनी थाली बदल लीजिए अरे ये तो सिर्फ पैतालिस अजार है, जी हाँ, पांच अजार कम रह गए, मैं वक्त से जमा नहीं कर पाया, लेकिन एक अफते में दे दूँगा मैं, जब जमा हो जाएंगे तभी ये मंगनी होगी सुनिये, ये क्या बात करें आप, अगर आप ऐसे अचानक चले गए तो उसकी जिंदगी का क्या होगा तो मैं क्या करूँ, मैंने पहले ही कहा था, मुझे मंगनी के दिन पचास जार रुपे चाहिए, इतनी फिक्र है तो पांच हजार आप ही दे दिजिए, देंगे आप पांच हजार क्या, पचास हजार हो तो भी दे सकता हूँ, उस लड़की की जिंदगी से तो बड़े नहीं है, लेकिन तुमहरा आश्रण देखकर ये रिष्टा तोड़ना ही बहतर समझता हूँ, तुम जा सकते हो अरे गोपाल, ये तुम क्या बोल रहे हो, तुम रुको, अभी तुम खड़े क्यों हो, तो हमारा दिल बदल सकता है, लेकिन हमारी बाते नहीं बदलेंगी, जाईए, जाईए, बहना, इदर आओ, ये पैसे ले जाकर अंदर रखो, जाओ रखो, ये तुम क्या कर रहे हो ग ये तादी मुझे दीजे सम двух, अब अपना नाम केहकर अंदर आज़ो, समती नाम बोलो, जब तक नाम नहीं बताएंगी, तब थक हम अंदर नहीं आने देंगे, हां, अब मैं और वो आए हुए है, वो मतलब क्या हुआ, तुम्हारे पति का कोई नाम तो होगा, वो बताओ, ये और DPझ आ殆ए, ये अब आप बोले देवर जी वो भावी वो यह क्या लड़की की तरह शर्मा रहा है इसका नाम बता जल्दी बता मैं और वो आई है यह तुम्हार नाम वो है अब आप सब को तो नाम पता न फिर क्यों पूछ रहे हो यह सब नहीं चलेगा तुम्हें इसका नाम पूलना ही पड अरे ऐसे तुम ने बचा लिए तुमने मेरे इज़त बचा लिए तुम्हारे बहुत के लिए बड़े रिष्टे आ रहे थे फिर भी मेरे बेटी को अपनी घर की बहु बना कर तो उन्हें इस दोस्ती को बचा लिया मैं यह ऐसान कैसे चुका पाऊंगा दोस्तों के बीच में धन्यवाद माफी नहीं होता नहीं जब हो जाए अभी तक तेरे 500 रुपया हो चुका है फिर से उधारी कर रहा है एस तूँ अपने सारे कपड़ उधार कर यहां रख अरे नहीं रहने दीजिए क्यों वे तुझे खुजली दाथ कुछ बीमारी तो नही तेरा पूरा इसाब बराबर करूंगा मैं जोग पड़े पहन के आया था कमीना क्या है जब नहीं पकड़ो तो अपने रास्ते निकल भी गई नेरी पगार तो बढ़ाते नहीं आँँ अब अपनी करनी बोगो तो ज्यादा मत बोल ये शट मुझे बहुत ही पसंद है पसंद है तो पहल दो है यह अच्छी बेटी सुमती अंदर छाता लेकर आओ दीदी बड़े भाईया छाता मांग रहे हैं वह बहां से लेकर देदो मुझे दूसरे काम है आप ही जाकर देदो भाईया यह लीजिए चाता नमस्ते मालिक आप है क्या कर रहे हैं कुछ नहीं मेरे छोटे भाई शेकर की डॉक्र की पड़ा ही खतम हो गई एक अपते में वह आ रहा है इसलिए यह हॉस्पिटल त्यार कर वा रहा हूं बहुत ही खुशी की बात है गरीबों की सेवा करने के लिए इस गाउं में आ रहे हैं आपके भाई बहुत अच्छे भाई हैं आपके चलता हूं माली अब यहां धन्यवाद की माली आपकी कृपास से मेरी बेटी के लिए बहुत अच्छा रिष्टा मिला है अच्छी बात है अगले महीने के 15 तारीक को शादी है आपको अपने परिवार के साथ आना होगा माली ठीक है बेटी आशिरवाद लेलो जीती रहा हूं जीती रहा अच्छा लड़का क्या करता है राइस मिल में सहाया का काम करता है अच्छा कौन से मिल में बेंकया जी के मिल में अहां बेटी सुमती कुम-कुम लियाओ बीटा भैया क्या है यह सब जब से आई हो तब से देख रहा हूं भैया के हर बात को तुम एग्णोर करती हो तुम मेरे भैया को क्या समझती हो आखिर तुम यह सब क्यों कर रही हो गोपी कैसी बात कर रहा तु बेटी तुम अन्दा चाहा एगोपी बहुर नहीं है धीरे धीरे समझ जाएगी अच्छी एसी बासारी जिसे चूहा मर गया हो देखाव कहीं नीचे तो नहीं है अभी आरा है क्या अहां नहीं आ रहा है अरे भाई पैर हिलाओगे तो मैं खाना कैसे खाऊंगा मेरे पैर हिलाने का तेरे खाने के साथ क्या संबंद है तुम्हारे पैर के अब ठीक है कितनी बार कितनी बार बोला है तुझे एक बार बात समझ में नहीं आती है क्या चल जा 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 बाबरे मुझे आशिर्वाद देजी भाईया बगवान के कृपा तुझ पर सदा वनी रहें क्या बात है पोस्टिंग ओडर की चिठी आई है अच्छा अपने ही गाउं में मैं ऐसा ही न्यूक थुआ हूं अरे बहुत खुशी की बात है भाईया मुझे नहीं पहले अपनी बीवी को खिलाओ यह सब उसकी किस्मत है तेरी नौकरी के लिए उसने कितनी पूजा की होगी कितने उपवास रखे होंगे जाओ पहले उससे खिलाओ बड़े भाईया मुझे महाप कर दीजिए यह क्या बटा नहीं भाईया मेरा चेहरा देखने से काम विगड़ जाता है मैं शुश्यानी की कुणली वाली हूं मेरे पापा बच्पन से यही कह रहे थे और वही बात मेरे दिल में बस गई थी उस दिन आपने मुसे कुम-कुम अगर आपका अपमान हो गया हो उससे तो मुझे माफ कर दीजिए यहीन रोते नहीं रोते नहीं रोते नहीं बड़े भाईया मेरा भी नसीब मेरी पूझा का भी कुछ महत्म है यह किसीने पहली बार मुझसे कहा है अब अगर इस पल मुझे मौत भी आ जाये तो कोई परव के लिए इनसान ही बजय होता है अरे इनसान ही क्या और भगवान ही क्या बिली रासता कार जातों शुब होता है वोग कहते हैं मैंतों vanish कैटें अन्य करफूRO और बुरा इंसान के दिल में होता है लाशयर वाद देने वाले हाथों में नहीं कि आज के बाद कभी भी अपने आखों में आशु मत लाना ठीक है ना इसका मुव मिठा करवा अरे खिला ना मद्धू बच्पन से मैं अकेले ही मेहनद कर रहा हूँ यह सोचकर मेरी मदद करने के लिए पढ़ाही दिवांग मने घुसरे यह कहकर तुन्हे पढ़ाही छोड़ दी और काम करने लगा अब तेरे दोनों भाई अच्छी जगा पर हैं दोनों देवर को अच्छी पगार मिलती होगी यह तेरी पत्नी सोचती होगी देख मधू ऐसा नहीं है कि पढ़ा लिखा ही कुछ कर सकता है हिम्मत और होसला हो तो कोई भी कुछ भी कर सकता है तेरा दिमाग भी अच्छा है तो कुछ भी कर सकता है और पिर तेरी मदद के लिए सब के सब हम मौजूद तो है ना हम करते हम कुझा दूपाराइज है झाल झाल आ आव पेटा नमस्ते जी है हुआ अगले हफ्ते सेव38 का पैकट ना रissements ni, इपकेड मार्केट में आपके प्रोडक्ट कीouch की बहुत इस तहाँ आग यह लगे अपकरमाल नहीं चाहिए समझ गए ना ऐसा क्यों आपका माल मार्केट में बिलकुल नहीं भिक रहा है पूरा स्टॉक वैसा ही का वैसा पड़ा है सिर्फ रुची मसाला भिक रहा है अपनी दामाद को हमेशा कम समझते रहे हैं अब क्या कहेंगे कुछ भी हो अगर वो अच्छा रहे तो अच्छी बात यहां बुलाओ मैं बात करता हूं कि नमस्ति जी आपने बुलाया था तुम्हें आचार की दुकान बंद करनी हो गई कितना चाहिए दस लाग दूंगा चलेगा दस लाग क्या दस करोड़ दोगे तो भी मैं अपनी कंपनी बंद नहीं करूंगा अच्छे से सोच कर बताना इस धंदे में छोटे से बड़ा हुआ हूं मुझसे मुकाबला बहुत महंगा पड़ेगा छे हजार लोग मेरे नीचे काम कर रहे हैं पूरे मुंबई में मेरी ब्रांच है मैं मार्केटिंग नहीं कर रहा हूं आफ्टर ओल अपने घर में बना करके तो हम कैसे मार्केटिंग कर पाओगे आपने पूरे राजज में 6000 रखे वे और मेरी कंपनी से डर रहे हैं इसका मतलब की मेरा माल अच्छे और अगर क्वालिटि अच्छी है तो पिर मुकाबला क्या इस दुनिया में मैं कहीं भी मार्केटिंग कर सकता हूं चलता हूं कि यहां पर नहीं साब यहां भी नहीं जड़ा लंबी सांस कीचना धीरे धीरे ओके उच्छे यह अब बैट जाए अरा अच्छा साब मुझे क्या हुआ है अरे कुछ नहीं नॉमल सा पेट दर्ध है मैंने मेडिसिन्स लिगती है सुभेश दो दो अच्छा हां टोकन नमर्टिनाइन क्या कहा साहर के डॉक्टर ने कहा था खतरनाक विमारी ऑप्रेशन करना पड़ेगा लेकिन यह डॉक्टर साहब कह रहे है कि तो उसके साथ रहकर उसका ख्याल रखना काम में इतना घुच जाता कि ठीक टाइम पर खाना भी नहीं खाता है बिल्कुल चिंदा मत किजिए एक बज़े पैशन बान खाना चालू हां वैसे ख्याल रखना मैं देख लूंगा भाईया आप जाईए कि इतनी चोटा को कैसे लगई कोई एक्सिदेंट हुआ क्या कुछ में नाखून कात रहा था तो इलेक्टरिक खंबे से बांद के मारा ऐसा कोई करता है क्या वह इंसान है या कोई राक्षा सा है बात बात शुक्रिया कि तुम मुझे समझ पाए हैं वह लोग तो मुझे नाकून कारने का मतलब उंगली कारता तुझे मार ना चाहिए मुझे कहीं सेप्टिक न होगा है हमारे दोनों गाउं के बीच में मलीकारजुन स्वामी का मंदिर है जिसकी हालत इस वक्षाब है इतने दिनों तक हमारे गाउं वाले कुछ करेंगे यह सोचकर तुमारे इसका जेनोधार करेंगे और हमें उसके बाद इसका अच्छे से अविशेक करना चाहिए और इसलिए कमेटी बनाए गई इस कमेटी में दोनों गाउं के बड़े बड़े लोग हैं कमेटी प्रेसिडंट के लिए अगर आपको किसी का नाम चुनना है तो गोपाल जी का नाम और लक्ष्मी पती जी का नाम ज्यादा सुनाई दे रहा है इसलिए हम सब अच्छे से सोच कर ठीक से विचार करके सभी की राय सहमती के बाद श्री गोपाल राओ जी ही प्रेसिडंट पत के लायक हैं इस कमेटी ने ये फैसला लिया है दोनों गाहँवाले मिलकर चंदा एकठा करेंगे और इस शुबकारी को सफल बनाएंगे ऐसी मैं सबसे बेनती करता हूं तो हमें एक आम शिक्री शुरू कर देना चाहिए यह क्या अभी तक नहीं आए क्या है टाइम देखिए दस बचकर दस मिनिट हो रहे हैं अभी तक आए नहीं डॉक्टर को टाइम की वैली होनी चाहिए एक एक मिनिट की वैली होनी चाहिए आप कौन है जी मैं भी एक डॉक्टर हूं आप भी डॉक्टर है डॉक्टर का अच्छा डॉक्टर का कोई बड़ा भाई भी है वो कैसा आदमी है कैसा आदमी मतलब गुस्से वाला है ऐसा सुनाए आप उनके बारे में क्यों पूशिए उस भेया का नाम सुनते ही डॉक्टर की पैंट गीली हो जाती है डॉक्टर पढ़ा हुआ लड़का है कोई ऐसे डरत शादी करके एक साल में जुनवा बच्चे पैदा करूंगी और उसके हाथ में दे दूंगी जब बच्चे पांट साल के हो जाएंगे तो उसे बड़ा परिश्रान करेंगे इस तरह से अपना बता लूँगी यह डॉक्टर कब आएगा क्या पता ठीक है आप एक काम करी जब डॉक्टर आज आए ना तो मैं यहां आए थी यह बता दी चाहिए यही के जी वो मेरा नाम बताया नहीं नंदीनी क्या कहेंगे यही के नंदीनी जी आए थी और चले गई गुड काफी आगी जाएंगे और अब यह पूरा हो गया है पूरे चार लाग अठानव एजार दो सो रुपए और तुमने जितना दिया उत्रा तो मैं नहीं दे पाँगा पर इस भगवान के कारी के लिए मेरा चंदा अठारा सो रुपए है और अब हो गये पूरे पांच लाख ठीक है यार मैं शेहर ज कर भड़र उड़र उन शेड आध़िसमें पारी कि अव पारी माई इस पी अवरर मत बड़रा भी किशयवे है jáवग बड़र अशव प्रे किश़ ज़ सुनें हु़र पारा ये अहां हुआख ऺखिस है पुछ कि जब अबया है ऑल गनल मझा आप़ हैू प्रातो सुने इशन आप लोग जाहिए अपने के जोगा। कि अप्री सीट पर बैठे जरह इने हवान दीजेए अब कैसा है बेटा जी होगे मेरा बैग मेरा बैग नहीं होगे अग किसीने मेरा बैग दिखा गया उसमें पांच लागत पेसा हुआ मेरी सोच गलत नहीं हुई उसकी अच्छाई के कारण ही आज उसका यहाल हुआ अपने आदमियों को भेजो और पुलिस में एक कंप्लेन लिखवाओ कि उसने मंदिर का पैसा चुराया इस समय पुलिस टेशन का ऐसा ही उसका भाई ही है वह खुद जाकर अपने भाईया को अरेश्ट करेगा और उसे ले जाकर थाने में बंद करेगा और जब मैं यह अपनी आखों से देखूंगा तब मेरे दिल को शांदी मिलेगी अरे गोपाल जी गोपाल जी आपने मंदिर का पैसा चुराया ऐसा पुलिस कंप्लेट किसी ने की है पुलिस आपको लेने के लिए आ रही है गोपाल जी देखो गोपी अब तुमने यह वर जी आपने घ्राशने है अब तुम्हारी नजर में भेदभाव नहीं होना चाहिए गुनेगार चाहिए तेरा भाईया हो ये कोई और हो उसे सजा देने का अधिकार है तुझे ये तेरा फर्ज है इस वर्दी का गौरों है भाईया कि अधिक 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 कर दो भाईया ये सच है कि मैं पुलीस वाला बनना चाहता था लेकिन मुझे ये दिन भी देखना पड़ेगा मैंने कभी नहीं सोचा था भाईया मेरी ये नौकरी आपकी दीवी भीक है मैं अधिक कड़ी लगा कर अपनी नौकरी बचाने से अच्छा कि मैं अपनी जयान दे दूंद मैं ये काम नहीं कर सकता भाईया नहीं कर सकता नहीं कर सकता क्यूं बेटा इतने दिनों से महनत कर रहा था अब इस्तिफा क्यों दे रहा है जरा अपनी बीडी के बारे में भी तो सोच लेता है एक बार इसमें सोचने वाली क्या बात है नानी देमरात महनत करके बड़े भाया ने इनकी इतनी अच्छे से परवरीश की इन्हीं इतने नहीं चाहिए अच्छा है भाई एक दुसरे के बार में सोच रहे थे अब लीवी भी सोचती है अच्छी बात है नानी मा भाईया कहां है नमस्ते जी ओ तुम आओ बैठो ऐसी ठीक हूँ कैसे आना हुआ आपने उस दिन कहा था ना कि मैं अपनी कंपनी को बंद करने के लिए तयार हूँ और उसके लिए मुझे पांच लाग रुपए चाहिए टेक है तुम्हे पैसे की ज़रूरत है वो मैं देता हूँ ठैक्स जी लेकिन तुम्हे अपनी कंपनी बंद करने की ज़रूरत नहीं हाँ मिश्टर मधू, आपके भाई के साथ जो हाथसा हुआ वो मुझे पता है आपके परिवार के बारे में भी मैंने बहुत सुना है जर्नली सब लोग उधारन के तोर पर तुम्हें राम लक्षमन कहते हैं राम लक्षमन कैसे थे ये तो सिर्फ किताबों में पड़ा है लेकिन किसी ने देखा नहीं तुम्हारे भाईयों को देखता हूँ तो शायद राम लक्षमन भी ऐसे ही होंगे ऐसे परिवार को तकलीफ में आना ये बहुत ही दुख की बात है राम के हनुमान के जैसा तो नहीं लेकिन अपन तुम्हारे लिए ऐसा कुछ कर सकते हैं ये पैसे तुम रख लो तुम अपनी कंपनी के नाम पर सब माल तयार करो मैं पूरी दुनिया में उसकी मार्केटिंग करूँगा सर आपका ये अहसान मुझे पर उधार रहा सर दोस्तों के बीच में कौन से अहसान वी आर फ्रेंड्स अरे वहां क्यों रुख गए आओ तुम अपने भाई को एरेस्ट करने के लिए वहां गए थे और वो खुद चलके यहां आ गए अच्छा ये बताओ तुमने इनिफॉर्म को हाथ में क्यों पकड़ा हुआ है सर मैं ये इतनी चोटी सी बात से डर कर तू रिजाइन कर देगा तुझे ऐसे आगे बहुत सारे केस मिलेंगे मैं तुझे इस पी बनते देखने चाहिए वह बात नहीं तू कुछ मत बोले इस्पेक्टर साब मुझे लौक अप्रबंद कर दीजिए रुकिये सर वह पैसा चोरी नहीं हुआ वह पैसा मैंने निकालिया था सर यह बात भीया नहीं जानते थे बाइग नहीं दिखा तो चोरी हो गया समझ बैठे थे जब शहर से मैं आया तो मुझे इस बात का पता चल यही सच्चा ही है सर जो हुआ उसके लिए माफ कर दो भीया घर चल कर आपको सब कुछ बता दूँगा सर यह रहा पांच लाख रुपया यह पैसे कमेटी को देखर यह केस क्लोज कर दीजिए कैसे आदमियों यार तुमने निकाला था तो भैया को बताना चाहिता ना विकार में शरीफ आदमी को परिशान होना पड़ा सरी सर भैया आप घर जाए मैं हिसाब किताब करके आता जलता हूँ जीक है समझ नहीं पा रहा हूं कि उसे नीचा कैसे दिखाऊ आखिर उनके पास पांच लाख रुपय आये कहां से लेकिन अंकल मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है अज तक तेरी समझ में कोई बात आई है जो आज तेरी समझ में आएगी बेवकूफ इंसार तुम यहीं पर रूको मैं भाया का मूर देख के आता हूं फिर तुम्हें अंदर बुलाओंगा ओके भाया क्या है वह भाया मैंने आपसे कहा था ना कि मुझे आपसे कुछ बात करनी है उसी के लिए आया हूं कौन सी बात वो भाया मैं और एक लड़की चे लड़की से बारे में तुमने मुझे कब बताया गाओं में सब बातें कर रहे थे मैंने भी वहीं सुन ली सुरी भाया आपको बहुत दिन पहले मैं बोलना चाहता था और मुझे आपसे बोलने की हिम्मत नहीं हुई वो लड़की अभी बाहर ही खड़ी है बाहर क्यों खड़ा रखा अगुण करें और मैं सनों बहुत अच्छा अजाओ यह सही है क्या बड़े भाया का नाम सुनते ही इसकी पैवाली हो जाती है डॉक्टर पढ़ने वाले लड़के को को ऐसे डराता है क्या यह गलत है कि नहीं गलत तो है जी नमस्ते करो यह क्या मैं इधर वो नमस्ते उधर लिए अच्छा तुम्हारा नाम क्या बेटी नंदी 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 बहीं यह नहीं बता सकती वह बड़े लोगों की इजट करती है और सिफ प्रोस फ्रेंड्स से ही यह बात करती है वैसे बहुत शेर्मीली है यह है ना मेरी एक बार उस डॉक्टर से शादी हो जाए फ उसे बड़ा सताएंगे अरे भाई लड़की चेहरा नहीं दिखा रही तो मैं फैसला कैसे लूँ सर उठाओ ना क्या बोलेंगे यही जी कि नंदरी जी आई थी और चली गई काफी आगे जाएंगे यह आपके बड़े भया है यह आपके बड़े बयाया है उस दिन हौस्पीटल में इस वह कुछ कह दिया शादी के बारे में भी अब मैं क्या करूं कुल माइंड नहीं करते हैं ने इतना आपमान के आप केसे बात बनीगी कि तुम ना कहीं और शादि कर लो अगर लड़की पैता होला तूसे मेरा नाम दे देना मैं मर जाओंगी हाँ इसे जब उस दिन होस्पिटल में देखा था तभी एक फैसला ले लिया था देखा न तुमने इन्होंने सब को सुन लिया इन्होंने फैसला भी कर लिया होगा मैं चलती हूँ ठेक वेटा जाओ और सुनो अगली बार आना तो अपने माता पिता को लाना शादे की बात करनी है ना उनसे नहीं समझी तुम ही मेरे भाई के लिए सही जोड़ी हो यही फैसला है मेरा थांकी बड़े बैया मुझे आशिर्वादी जी उठो बेटी शीक्र मेवकर ल्यान प्राप्तियस्तर हाँ बेटी मेरी इज़त तुने मिट्टी में मिला दे किसी भिखारी से कहती तो उससे तेरी शादी करवा देता जानती है तु किस से प्यार करती है जिस इंसान की वज़े से तेरे बाप की यहालत हुई है उसके भाई से तु प्यार करती है उस दिन वो गोपाल मंगनी के दिन हमारे घर तक तो आया लेकिन तेरी भुआ को छोड़ कर चला गया और उसी गुस्से में आकर अपनी बेहन की शादी मैंने किसी और के साथ कर दी बाद में मुझे पता चला कि पहले भी उसकी शादी हो चुकी थी वो दूसरी शादी होती तो भी चलता था लेकिन वो एक कमीना इंसान था तू किसी से प्यार करती थी न ऐसा बोल बोल कर उसने मेरी बेहन की जिन्दगी पर बात कर दी थी तो चरित रहीन है इसलिए वो छ बाई और ऐसे घर में तू बहु बन कर जाएगी एक बात तू ध्यान से सुन ले तो जिन्दगी भर इस घर में कुवारी पड़ी रहेगी तो भी मुझे परवा नहीं लेकिन उसके बाई के साथ में तेरी शादी कभी नहीं करूंगा है तुरंत पंडित को बुलाओ जल्द से जल्द तुम्हारी और नंदनी की शादी होगी अरे यह क्या एक निवाला भी नहीं खाया और हाथ धोली है मुझे भूख नहीं है नानी वो लड़की बहुत अच्छी है पड़ी लिखी है हम सबको बहुत पसंद आई लेकिन रक्ष्मिपती के बारे में सूचता हूं तो बहुत डाल लगता है हमारा परिवार का बलग हो वो यही रहा देख रहा है भया सच्चा ही तो यही है कि मेरे लिए इस परिवार से और और कुछ भी नहीं है भया मैं उस लड़की को भूल चुका हूं आप भी भूल जाए तुम तुम इस वक्त क्यूं आई हो तुमसे एक जरूरी बात करनी थी जरा बाहर आओगे यह क्या तुम सूटकेस लेकर आई हो मेरे पिता जीने मेरे शादी करवाने का फैसला कर लिया है चलो हम दुर यहां से भाग चलते हैं अब मुझे यहां से कहीं दूर ले चलो देखो नंदरी अगर इस वक्त भाहिया ने तुम्हें यहां पर देख लिया तो अच्छा नही कि शिखर अपने दिल पर हाथ रख कर कहो कि तुम से दूर रहकर खुश रह पाओगी वह मुझे नहीं बता लेकिन मैं अपने बड़े भाया से दूर रहकर कभी भी खुश नहीं रह पाऊंगा नंदरी मेरी मजबूरी को समझो तुम्हारे पिता की जहां शादी करवाना च अब तुम जहों यहां से मुझे बाफ कर दू अब तुम जहों यहां से मुझे बाफ कर दू अरे ऐसे गुमसम क्यों बैठे हो कुछ नहीं यार जिस लड़की को मेरा भाई चाहता है वो खुद आकर कह रहे ही कि भाग चलते चलो लेकिन मेरा भाई कहता है कि वो भाईया को नहीं छोड़ सकता इसा बोल के उस नगए को भीज दिया है चोटा वाई हो मेरे इतनी हिजब सब्रक्स करता है पता है आज तक उसने जो भी मागा में से दिया है उसके बाइया के रूब में और उसके हाओ जरुत कर पूरा किया है मैं तो जिस लड़के से वो प्यार करता है कि उसे ना कैसे कह सकता हूं मैं ऐसे लिए फैसला लिया है ओपनिंग स्टॉक 31,000 और 71,000 है आज 200 लौरी में 21,500 का माल आया है वो सब मैंने यहां रखवा दिया है और और यह सारी जो द्धान की बोरियां वो कल आई है और 50 लौरियों में 500 की बोरी बाहर भीजवा दिया है शाम तक वो लोग कि यह यहां पर क्यों आया है कि नमस्ते यह यहां क्यों आया है पूछो आप से कुछ मांगने आया हूं आप जाएए उस दिन मैंने कहा था कि आपके बेहन से शादे नहीं करूँगा क्यों कहा था आप अच्छे से जानते हैं मैंने जो किया वो गलत है आप समझ रहें तो उसके लिए मेरे भाई को सजा मत दीजे हम लोगों के बीच जो दुश्मन ही है उसे जाने में नहीं उसने प्यार किया मैं अपने भाई के लिए आपके बेटी का हाथ मांगने आया हूँ कृपा करके उन दोनों की शादे करवा दीजे चेहरा देखूंगा तो मुझे पाप लगेगा यही सोच कर मैं गाउं से बाहर यहां जी रहा हूँ ऐसे में मैं अपनी बेटी को तेरे घर भेजू इतने सालों से मैं यही सोचता रहा कि तेरी परचाई भी मुझ पर ना पड़े अब यह जिद छोड़ कर मैं तुझ से रि क्या छोड़ोगे बताओ अपनी जान छोड़ोगे अब ठीक है जी तुझ अपनी जान छोड़ेगा तो मुझे क्या मिलेगा जिनने तु सबसे जादा प्यार करता है उन्हें छोड़ दे तेरे भाईयों में तीरी जान बसती है न उन भाईयों को छोड़ दे भाईयों के साथ रिष्टा तुझे तोड़ना पड़ेगा जिस वक्त तेरा भाईयों मेरी बेटी शादी के मंड़प में बैठेगे उसी वक्त तुझे अपने भाईयों से रिष्टा तोड़ लेना हो तेरा भाई मेरी बेटी के गले में मंगल सूत्र पहना है उससे पहले तुझे यह गाउन छोड़कर जाना होगा अगर तुझे यह सब मन्जूर है तो मुझे भी यह शादी मन्जूर है क्या होते हो थेख आज वादा करो मुझे इहां टुल दुल जुल है अंकल नंदिनी का मेरे साथ शादी करवाने का वादा किया था आपने Im 003HaT तू नहीं सम्झेगा इसे इसके भाईयों से अलग करना है यह सपना में बर्सों से देख रहा था है किह हम मेरा सपना सच हो रहा तुम चिंता मत करो एक अच्छी सी लड़की देखकर मैं तेरी शादी करवा दूंगा शेखर मधू नानिमा एह तुम बहुत नसीब वाले हो लक्षमी पती से मिलकर आ रहा हूं हम बेचारे को गलत समझ रहे थे बहुती प्यार से उन्होंने मुझसे बात की और खोशेश शादी के लिए मान रहे हैं बेच्ट के लिए था रहे हैं बड़ भीया क्या हुआ कि शादी के बाद जैसे ही बच्चे होंगे तो वह आपके पास ही रहेंगे अगर वह आपके पास रहेंगे तो भाईया वह प्यार का मतलब सच में समझ पाएंगे ठीक है मेरे पास नहीं तो और किसके पास रहेंगे उनके नाना नानी आकर मांगेंगे तो भी नहीं दूगा ठीक है न ठीक है भाईया नहीं दो और किसा रहेंगे झो १क टम तो अरे गोपाल अरे हम समका छोड़कर कहां जा रहे हो तुम मेरे यार भाईयों को जैसे पालना चाहिए वैसे ही पाला मैंने वैसे बढ़ा किया अब वो खुशी-खुशी रहें उसे ज्यादा और क्या चाहिए मुझे मैं कई भी चला जाओ लेकिन उनकी खुशी में एक था मैं हमेशार रहूंगा मत्रों मेरे यार कोई देखेगा तो क्या सोचेगा मत्रों अंदर जा चाहिए चाहिए आए कुशले के अजन गेला हैं इसे माटी जा चाहिए तो धीनमाप उन नाहंस्वाह उम वद्वय स्वाह मुशी कॉत नायों अंदर हाल डिए अ मंगलाम बग्वाल विष्टू मंगलाम दर्वाद्वजा मंगलाए दन्वारे ओं पिताचा बहिया कहा है अरे वो काम से बाहर गए है आज आएंगे ना नमस्त्र आई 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 अच्छ चंड्रा गोपाल कहां है दिखाई नहीं दे रहा अभी अभी ते तुम्हारे साथी था कोई उसका दोस्त आ गया था वो कह रहा था तुम उससे लेने गया है आ रहा हो आठीक कर दोस्तों नहीं देए ऑ शत्र तुम्हारे साथी अब्लड़ वोड कर दोस्त्र उसत्र उसी प्रत्र आई गर खुला है तुम जाकर ताला लगा है ठीक है भाया बड़े भी कहा है थोड़ा काम से भाहर गया है आते होंगे हम् बजाते रहो बजाते रहो बेटा लगा है कि अगौन करो कि भड़े भाया को आने दीज़े तभी मंगल शुतर पहना होंगा यह क्या है बेटा देर होगी तो शुब दो मुहरत निकल जाएगा जब बड़े भई आएंगे शुम होरद भी तभी होगा अजुब घड़ी में मंगल शुत्र पहनाना शुब नहीं हो तुम यह क्या करें तुम मैं जो कह रहा हूं वह सच है अगर तुम लोग मेरी बात पर शक है तो चाहे तो तुम इनसे पूछ सकते हो यह सथ जानते हैं पिता जी यह क्या है सब क्या है से बताईए कि सब लोग मुझे माफ कर दो यह हुआ ताई इहीं नहीं बात नहीं घसनानि करना है किया आपने बड़े बाया के बगर नन्नी दर्मासा खोलो नन्नी भेता मेरी बात सुनों बेटा मेरी भास रोगो वसने शादी निकेतक्त iba मैसे शादी करंगाा यह रास्ता नन्नी यह हूं этого मampa कोड़ो पॉपा पॉपा नल से हैञा तॉ से हमากशन चिक राउ управ बापिको रहा अपा शेखर शेखर बेटा वह कमीना मेरी बेटी को लेकर जा रहा है उसकी जिन्दगी बरबाद हो जाएगी मैं हाथ जोड़ता हूं उसे बचा लो बेटा बस करो आज के बाद तेरी बेटी से मेरा कोई संबन नहीं इस रिष्टे को मैं खत्म करता हूं मैं जा रहो यहां शेखर तो वो हमें माफ नहीं करेंगे ना निमा आप एने लेकर घर जाओ शेखर को पी तुम लग भाईया को डूंड़े जाओ नन्देनी को मैं बचाओंगा कहां ले गया होगा वह उसको है चलो उत्रा चलो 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 हुआई ओउआए पाओ चलो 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 प्रते रहीं को बच्सा्यां जाओ मैं य Ó इल पहुआई बचार को कि कि बच्चाई यह तुम यह ख़र सक्ष्णता ऊड़ीज़ा छाग के वहुआई एहां उत्रा प्रते लिए यूह थे खईख़ईएएएएए पर इसरी कर दो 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 कर बायाँ स्फित मुझे मत मारो मैं हाथ जोड़ तो मुझे माफ करदो मुझे माफ कर दो लक्षमी बती ये शादी हो जाए से लिए मैं गाउँ छोड़कर जा रहा था लेकिन मुझे पता था कि शादी रुख जाएगी इसलिए मैं वापस आगया मैं चला जाओंगा गोपाल ये क्या कर रहा है मुझे माफ कर दो गोपाल भगवान श्री राम चंद्र जी अपने पिदा की बात बान कर जंगल गये थे मगर तुम अपने भाईयों की खुशी के लिए गाउँ छोड़कर जा रहे थे तुम मेरे लिए भगवान और ये क्या कर मैं अपने दिल की इच्छा तुम्हें बताओं अगर मेरा अगला जन्म हो तो मैं तुम्हारा भाई होकर जन्म में ना चाहता हूं झाहता हूं